हरे कृष्णा राधे राधे आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने बाल को पाल के लिए सुदर्शन चक्र किस तरह से बना सकते हैं ये बहुत ही अलग विचार है, बहुत ही डिफ्रेंट थॉट है ये हमें नीलम वर्मा जी ने भेजा है और ये आइडिया उनकी बेटी मुस्कान वर्मा का है इस तरह के क्रियेटिविटी से इस तरह के आइडिया से पता चलता है कि जो हमारे बच्चे हैं वो भी एक अच्छी लाइन में जा रहे हैं और वो भी बहुत कुछ अच्छा सीख रहे हैं तो मुझे उनका ये विचार तो बहुत ही अच्छा लगा हमारे छोटे से नन्ने ठाकुट जी के लिए सुदर्शन चक्र हाथ में देखने में बहुत सुंदर बनाने में बहुत आसान है स्कार्ट करेंगे शुरू करने के लिए हम पहले एक कार्ट बोड ले लेंगे ये हमने स्क्वार शेप में लिया है इसके लिए हमें मटीरियल भी जादा नहीं चाहिए होता अब जो हमने cardboard लिया है उसके उपर पहले हमें एक circle ड्रॉ करेंगे ये circle हमें जो हमारी कानजी का हाथ है उससे पर थोड़ा सा बड़ा लेना है बहुत ये बहुत बड़े size का ने बनेगा बहुत छोटा सा बनेगा और उसके उपर इस तरह से हम triangle triangle बना देंगे circle के चारो तरफ जो हमें जो blade की shape होती है वो देगा अब इसको हम cut कर लेंगे अब इस जो बड़ा circle है इसके बीच में एक छोटा circle बनाके उसको भी cut कर लेंगे ये कुछ इस तरह से आ गया अब इसको हम जैसे मर्जी चाहे decorate करेंगे इस color कर सकते है water color से या glitter color से ये किसी और वे में इसको हम डेकुरेट कर लेंगे बीट से स्टोन से किसी और चीज से इसको decorate करके ये हमारा ready हो जाए देखे ठाकुर जी के हाथ पर इसको लगाएंगे तो कितने प्यारे लग रहे हैं मुस्कान बेटा का idea मुझे बहुत अच्छा लगा है दिल से दुआ है बहुत बहुत अच्छा है ठाकुर जी हमेशा उसके उपर अपने कृपा बनाये रखे उमीद करते हूं आप सबको भी ये वीडियो बहुत अच्छी लगे होगी बच्चों के appreciation के लिए ही comment में लिखे बच्छा तरूर